तो नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों, मैं रजनी स्वागत करती हूँ आपका हमारे चैनल राजस्थान ज्ञान में। तो दोस्तों आज है कितना है सेवेंथ अप्रैल और, और आज के इंटरव्यू लेके मैं आपके सामने उपस्थित हूँ। तो बिना देरी किए शुरू करते हैं क्योंकि आपका और मेरा दोनों का टाइम इंपॉर्टेंट है। ये मंजू शर्मा जी का इनका बोर्ड था और सेकंड लास्ट नंबर था इनका, और सवा एक बजे से स्टार्ट हुआ था और पंद्रह बीस मिनट के लगभग चला था, है ना। तो चेयरमैन मैम ने सबसे पूला सबसे पहले पूछा हॉबी से क्वेश्चंस कि आपने क्या बनाया वेस्ट टाइम सामान से। इनकी हॉबी होगी कि वेस्ट जो बचा हुआ मटेरियल होता है उससे कुछ इनोवेटिव बनाना, है ना। ये सिर्फ इतना ही पूछा। फिर मेंबर फर्स्ट ने पूछा आ, आप अब तक क्या कर रहे थे, 2016 में एमए के बाद कुछ क्यों नहीं किया, अब क्या ज़रूरत पड़ गई जॉब की, फैमिली का सपोर्ट था क्या। मतलब इन्होंने कहा होगा कि सर जॉब की तैयारी कर रही थी आ, मतलब है ना। तो फिर उन्होंने कहा कि अब क्या ज़रूरत पड़ गई जॉब की, है ना, मतलब इतने दिन जॉब क्यों नहीं किया भाई, इतने दिन कहाँ से करते। 2016 में इन्होंने दिया होगा प्री, और मतलब लग रही होंगी आरएएस के इसी में ही। और फिर पूछ रहे हैं सिचुएश सिचुएशनल क्वेश्चन पूछे महिलाओं पर और महिलाओं की समस्या पूछी। आप आप अधिकारी बनोगे तो ऑफिस में महिलाओं की सुरक्षा कैसे मैनेज करोगे, ये पूछा गया। फिर सेक्सुअल हरेसमेंट के लिए कुछ और कोर्ट कहाँ है क्या, सेक्सुअल हरेसमेंट के लिए कुछ कोर्ट कहा, अच्छा कुछ कोर्ट ने कुछ कहा है क्या, ऐसे पूछा सेक्सुअल हरेसमेंट के लिए, ठीक है। ये शायद वुमन ही है, इससे इनसे ज़्यादा ये ये क्वेश्चन पूछ रहे हैं। बाल विवाह कब ज़्यादा होता है और क्यों होता है, कोई एक्ट है क्या इसके लिए। और गर्भवती महिलाओं के लिए कौन कौन सी योजना है, कुपोषण के लिए क्या करोगे आप अपने एरिया में, माँ क्या है। मतलब ये क्वेश्चन अपन को जितने इजी लगते हैं ना उतना ही हार्ड होता है उस सिचुएशन में इनका जवाब देना। फिर मेंबर सेकंड ने पूछा जी एच जी क्या है, मतलब ग्रीन हाउस गैसेस क्या होती हैं। ओजोन, क्योंकि इनके ज्योग्राफी है इसलिए ये अब क्वेश्चन आ रहे हैं। ओजोन और कोविड में लोग कुछ रिलेशन बता रहे हैं, क्या रिलेशन है ओजोन और कोविड में, क्या रिलेशन है भाई ओजोन और कोविड में, आप लोगों को पता है तो प्लीज़ कमेंट करके नीचे बताइएगा ओजोन और कोविड में क्या रिलेशन है। और ओजोन और कोविड में कुछ लोग रिलेशन बता रहे हैं, बता रहे थे पहले, वो क्या था, है ना। एटमॉस्फेयर में ग्रीन हाउस गैसेस का अनुपात क्या होता है और ये कौन सी गैसेज होती हैं। फिर किसानों वाला एक्ट कौन से हैं ये पूछा। फिर एमएसपी क्या होती है। फिर राजस्थान में वर्षा के का एवरेज एरिया और वर्षा वन क्या होते हैं। फिर मेंबर थर्ड ने पूछा डेजर्ट को रोकने के लिए डेजर्ट को रोकने के लिए क्या करें, पानी नमकीन क्यों है? डेजर्ट कौन से सागर का बना हुआ है? फिर चेयरमैन मेंबर ने पूछा, अरावली कहाँ से कहाँ तक है, सबसे ऊँची चोटी कौन सी है और बैडलैंड टोपोग्राफी क्या होती है? अभी हाल ही में तीन इंडियन आर्मी की महिलाएँ चर्चा में थी, क्यों थी? पिछले साल का महिला शक्ति पुरस्कार मिला था ना इनको, ऐसा क्या किया था उन्होंने? फीडबैक ये अपनी तरफ से दे रही है, बाकी और भी क्वेश्चन थे याद नहीं आ रहे हैं। मैम बहुत सपोर्टिव थी, मेरे बारे में मेरे बोर्ड में आठ लोगों में से एक ही लड़की थी और मैम ने बहुत सपोर्ट किया। वाह, ऐसे मतलब ऐसे होता है ना जब आठ लड़की और उनमें एक ही लड़की होती है तो वो लोग मतलब मुझे <laughs> ऐसे लगता है कि थोड़े ज़्यादा अच्छे से बिहेव करते हैं। एक तो ऐसे होता है बैक टू बैक लड़कियाँ आ रही हैं तो थोड़ी अपन ही सोचते हैं ना एक आदत सी बन जाती है, ऐसा कुछ नहीं है, मतलब नॉलेज तो अपने ज्ञान का ही होता है, लेकिन ऑब्वियस सी बात है कि थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा ट्रीट कर देते हैं। इनको ऐसा लगा, ये भी ऐसे ही कह रही है कि मैम बोर्ड मैम ने बहुत अच्छे से ट्रीट किया। मेंबर फर्स्ट बहुत उल्टी सीधी सिचुएशन दे रहे थे तो मैम ने उन्हें बीच में रोककर उनकी बात अच्छे से समझाई। अच्छे ही होते हैं वो लोग, कोऑपरेट तो करते ही हैं। एजुकेशन उन्होंने BA English literature geography, BA में इंग्लिश लिटरेचर थी, ज्योग्राफी थी और पोल साइंस थी, और एमए इन्होंने ज्योग्राफी से करी है। सेम मेरे वाले ही सब्जेक्ट है इनके भी। दूसरा था दोस्तों आज का बाबूलाल कटारा सर का बोर्ड था और इसमें तीन जो बाकी मेंबर थे वो भी पुरुष ही थे। गृह जिला इनका है अलवर, हॉबी है क्रिकेट, जॉब है एक्स नेवी पर्सन है ये, और समय आफ्टरनून सेशन 18 मिनट इनका इंटरव्यू चला। तो चेयरमैन सर ने पूछा सबसे पहले टेंथ कहाँ से की, ट्वेल्थ कहाँ से की, स्नातक कहाँ से की, उन्नीस सौ तिरासी का वर्ल्ड कप कहाँ हुआ था, है ना, क्योंकि इनकी हॉबी क्रिकेट है इसलिए इनसे ये पूछा जा रहा है। फाइनल टीम में कौन कौन सी, फाइनल टीम कौन कौन सी थी और उन्नीस सौ तिरासी का वर्ल्ड कप का मैन ऑफ द सीरीज किसको दिया गया था। तिरासी का इसलिए पूछ रहे हैं दोस्तों इनसे, एक तो हॉबी क्रिकेटर और दूसरा ये एक्स सर्विस मैन है तो एज थोड़ी बड़ी होगी ना, तो इसलिए इनसे पूछ रहे हैं कि शायद उस टाइम का इनको पता होगा। ऐसा कौन सा खिलाड़ी है जो जो क्रिकेट में सभी आउट होने वाले तरीकों से आउट हुआ है? देख लीजिए भाई क्रिकेट की हॉबी वाले इसमें भी कितने हार्ड क्वेश्चन बन सकते हैं। छठ दर्शन क्या होता है, कपिल मुनि का दर्शन क्या होता है, सांख्य दर्शन क्या होता है, जैन धर्म का निर्णय सिद्धांत क्या है, बौद्ध धर्म का मध्यम मार्ग क्या है, सारे पूछ लिए, जैन बौद्ध सब कुछ। शेक्सपियर की चार ट्रेजेडी बताइए, कौन सी वो आ, कौन सी वो सबसे फेमस हुआ था, कौन सी ट्रेजेडी से, है ना। मैकबेथ, ओथेलो, ये सब सारी ट्रेजेडी थी उनकी। माइक्रो एंड मैक्रो इकोनॉमिक्स क्या होती है, विकेंद्रीकरण क्या होता है और माल्थस लॉ क्या है, जनसंख्या वाला सिद्धांत है ना। और शरीर की सबसे छोटी हड्डी, मुझे लगता है इनके भी ज्योग्राफी है, लिखा है क्या इन्होंने सब्जेक्ट नहीं लिखा, क्योंकि जिस तरह से क्वेश्चन आ रहे हैं ना मुझे ऐसे लग रहा है ऐसे तो हिस्ट्री में से भी है, माल्थस ज्योग्राफी में से भी है, सब कुछ ही है।
और ये अपन ने देख ही लिए। और फिर यहाँ पे शरीर की आ, सबसे छोटी हड्डी कौन सी होती है? फिर सेक्शन 144 क्या होता है? सेक्शन 144 लगाने की पावर कौन से एक्ट के द्वारा मिलती है? अभी तक और जॉब क्यों नहीं करी? राजस्थान की नदियाँ और उनका उद्गम स्थल, ये क्वेश्चन भी बहुत से लोगों से पूछ रहे हैं राजस्थान की नदियों के बारे में। फिर राजस्थान के खनिज पूछ लिए, फिर पृथ्वीराज गुजरात, पृथ्वीराज का गुजरात से संबंध पूछ लिया। और आप एसडीएम हो और पेट्रोल पंप पर आग लग जाती है तो आप क्या करेंगे? नेवी से हो तो स्विमिंग हॉबी क्यों नहीं बनाई आपने? और ये धन्यवाद। इतना इनका इंटरव्यू था। तो दोनों ही इंटरव्यू का क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट लगे दोस्तों, जिनके भी ये सब्जेक्ट हैं या फिर जनरल नॉलेज से जो भी क्वेश्चन इनके पूछे गए हैं आप लोग भी प्रिपेयर कर लेना, क्योंकि मोस्टली क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं ऐसे। एक सौ चौवालीस हो गई, माइक्रो मैक्रो इकोनॉमिक्स हो गई, शेक्सपियर वाला हो गया है ना, ये जैन बौद्ध धर्म वाला आज नया ले आए लोग शायद। पहले तो मेरी नज़र में ऐसा कोई क्वेश्चन आया नहीं था कि दोनों के ही सिद्धांत पूछ लिया, मतलब शायद उनको इतने दिन याद नहीं आता या फिर पूछा हो, हो सकता है। तो ये सब अपन को देखना पड़ेगा। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दे, शेयर कर दे चैनल को एंड सब्सक्राइब कर ले। Thank you.